प्यारे बच्चों, आइए इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास टेंथ का मैथ का ये पंद्रहवां चैप्टर जिसका नाम है प्रायिकता। इस चैप्टर से जितने भी इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं जो कि आपके एग्जाम की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है, उन सभी प्रश्नों के ऊपर हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और प्रश्नों को ध्यानपूर्वक से समझिए और एग्जाम से पहले इन प्रश्नों को प्रैक्टिस कर लीजिए। अगर आप इसके पहले का चैप्टर देखना चाहते हैं तो वो सभी चैप्टर का वीडियो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आप बारी बारी से सभी चैप्टर के वीडियो को देख सकते हैं। जैसा कि आपको पता है, मैं एक क्रैश कोर्स का सीरीज चला रहा था और ये आपका अंतिम चैप्टर है प्रायिकता। तो सभी वीडियो को देख करके और सभी प्रश्नों को आप प्रैक्टिस कर लीजिए एग्जाम से पहले, जिससे कि आपकी तैयारी बिल्कुल पक्की हो जाए और आपका मार्क्स बहुत बेहतर आए। तो चलिए बिना देर किए हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
कि किसी पासे को एक बार फेंका जाता है तो विषम संख्या प्राप्त करने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो यहाँ ई के अनुकूल परिणामों की घटना विषम संख्या, देखिए पासा में कितना घटना होता है जब आप पासा को यानी कि जो लूडो जो खेलते हो, है ना, ये जो पासा होती है आपके सामने, इस प्रकार से छः सतहें होती है, किसी में एक लिखा हुआ होता है, किसी में दो लिखा हुआ होता है, किसी में तीन लिखा हुआ होता है, लिखा हुआ नहीं होता बट उस पर बिंदा बिंदा दिया हुआ रहता है ना। तो इस प्रकार से यदि आप सोचो तो एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। तो अब यहाँ पर आपको कह रहा है कि एक पासे को फेंका जाए तो विषम संख्या प्राप्त करने की क्या प्रायिकता होगी। तो देखिए विषम संख्या किसे कहते हैं, जो दो से भाग नहीं लगे, है ना, तो यानी कि एक हो जाएगा विषम संख्या, तीन हो जाएगा और कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो विषम संख्या की घटना कितनी निकली, तीन बार निकला। तो देखिए यहाँ पर वही तो लिखे हैं कि एक, तीन और पाँच, यानी कुल मिला के कितना घटना, तीन घटना। सम संख्या बोलता तो होता दो, चार और छः, है ना, यानी ये भी होता है आपका कितना, तीन घटना, ठीक है। तो विषम संख्या पूछ रहा है तो विषम संख्या यहाँ पे लिख दिए। फिर आगे कहता है कि जबकि संभव परिणामों की कुल घटना एन एस बराबर, और इसको एन ई से दर्शाना है, तो कुल घटना कितना होगा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, यानी कुल मिला के छः घटना। अब देखिए प्रायिकता का सूत्र क्या होता है। अब विषम संख्या प्राप्त करने की प्रायिकता पी बराबर एन ई बटे एन एस, यानी इसका सूत्र होता है, है ना, प्रायिकता का, कि ई के अनुकूल परिणामों की संख्या बटे संभव परिणामों की कुल संख्या, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर इसका कोड में, कोड भाषा से हम यहाँ पर एन ई दे दिए थे और यहाँ एन एस दे दिए थे, तो डायरेक्ट हम यहाँ पर लिख दिए एन ई बटे एन एस। अब देखिए यहाँ पर मेरा एन ई का मान आया था तीन और एन एस का मान आया था कुल घटना कितना छः, तो तीन एक का तीन और तीन दूना छः, यानी एक बटे दो आंसर हो गया आपका।
तो प्यारे बच्चों, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट कर बताएं और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर करें। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। तो चलिए हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।